तो मैं बल्राम जी की साम के साथ जो एक लीला हुई है वो पढ़ूंगा और उसमें से कुछ बताने का प्रायास करूंगा चैप्टर नंबर है क्या चैप्टर नंबर है यह जी प्रभुजी पर वो इसमें लिखा नहीं है मिन्स यह सौर्ट में करके दिया है तो यह कृष्णा बुक में से है हाँ लीला साम की कृष्णा और स्रिम्मत भागवतम दोनों में आती है आच्छा ठीक है तो एक बार दुरियोदन की पुत्री लक्समना का स्वयमवर होता है तो उसमें कृष्णा भगवान और जामवति के पुत्र जो है साम वो जाते है और लक्समना का हरण कर लेते हैं तो तब जो है दुरियोधना दी छे महारत ही होते है वो साम का पीछा करते है और फिर उससे लड़ते हैं तो शुरू में तो साम उनसे अच्छे से लड़ पाता है पर बात में वो छे महारती से परास्त हो जाता है तो नारतमुनी जो है वो ये बात द्वारिका में सभा में कहते है तब उग्रसेन जो है वो ऐसा बोलते है कि हमें अस्तिनापूर पर आक्रमन करके साम को बचाना चाहिए तो फिर तब जो है दुरियोधन अरे बलराम जी जो है वो बीच में पढ़ते हैं और बोलते हैं कि वो भी हमारे संबन्दी ही है तो हमें पहले सांति से प्रायस करना चाहिए और फिर नहीं मानते हैं तो हम दूसरा विकल्प देख सकते हैं तो इसलिए फिर बलराम जी जो है वो उद्दव जी और अन्या ब्रामान और वरिष्ट जो भी है उनको साथ लेके हस्तिनापूर के बाहर रुकते हैं तो उद्दव जी जो है वो हस्तिनापूर की सभा में जाते हैं और दुरुत्राष्ट आदी को बताते हैं कि बल्राम जी जो है वो यहां पर आये हुए हस्तिनापूर की बाहर चावनी में रुके हुए है तो दुरुत्राष्ट जो है वो दुर्योधन जो है वो भले ही आशुरी प्रकूरूती के थे पर वो बलराम जी को अपने घर का हिते से मानते थे तो वो बहुत खुश हो जाते हैं और फिर दुर्योधन वगेरा उद्दव जी का भी स्वागत करते हैं अच्छे से और फिर बलराम जी से मिलने जाते हैं तो वहाँ पर बलराम जी को उनके लिए अलग-अलग मतलब वो अत्ति थी है तो उनके अलग-अलग सामगरी से स्वागत करते हैं प्रणाम करते हैं और फिर बलराम जी बताते हैं कि आपने साम को कैद कर लिया है तो आप उसे लक्समना के साथ परत कर दीजिए तो दुरियोधन जो है वो बड़ी उद्धन टाइट से बताता है कि यद्धुबंसी जो है वो एक छूटे से कस्बे के राजा है और उसको संभ रहे और हम समराठ है तो आप यह कैसे अपिक्सा कर सकते हैं कि हम आपको जो है लक्समना को दे देंगे तो इस तरह से बहुत उत्दंडाई से सब बताता है और फिर वो वापस चल जाता है तो बलराम जी जो है फिर ऐसा समझते कि अब इनको कुछ पाठ इनको पढ़ाना च ना कि पूलते हैं कि यदूवणसी है वो मतलब इस तरह से कैसे अपिक्सा करते हैं और आप राज सियासन के अधिकारी नहीं हो और इस तरह से तो फिर जो बलराम जी बोलते हैं कि जो सुदर्मा सबार हम हमारे पास रखते हैं और देवताओं के पारिजात व्रुख्ष भी तो इस तरह से फिर वो बलराम जी अपने हल से पूरे हस्तिनापूर को गंगा जी की तरव खिते हैं गंगा जी इसमें बताया है लास्ट में कि दिल्ली से वरुंदावन तक का जो भी गंगा जी का पार्ट है उसी को गंगा जी कहा है तो गंगा जी के तरफ हल से हस्तिनापूर को खीचते हैं तो पूरा हस्तिनापूर है वो गंगा जी में ऐसे डूबने लगता है तो तो फिर दुर्योधनादी सब ऐसे बहुत ही टेंशन में आ जाते हैं और फिर उनको अपनी गल्ती का ऐसास होता है और वे सब समझ जाते कि ये बलराम जी हम पर कोपित हुए है और बात में सब उनकी सरण में जाते हैं और अपने बूल के लिए शमायाचना करते हैं और फिर लक्समना को साम के साथ उनको परत करते हैं और साथ में काफी सारा उनको दहेच देते हैं और इस तरह से फिर अपनी माफी मांगते हैं और फिर बलराम जी की अलग-अलग स्लोपों से स्तूति करते हैं कि आप जो है आपको विद्वान ऐसा कहते कि आप ही जगत की स्थिती उत्पत्ती और नास का कारण है तो और आपका इस तरह से फिर हे हजार मस्तक वाले अनंद आप ही इस भूममंडल को अपने मस्तक पर लीला के द्वारा धारण करते हैं और प्ललाई काल में सर्वा जगत आप ही में लीन होता है इस तरह से अलग-अलग लोगों के द्वारा स्तूति करते हैं तो बगवान बताते के मेरे जन्म और कर्म जो है वो दिव्या है तो अलग-अलग लोग इस लिला को moral of the story में मतलब अलग-अलग इसका निसकर्स निकालते हैं तो एक श्रीमत भागवतम अध्यत्म राश्य उसमें इस तरह से बता है कि सांब जो है सांब मतलब सिव मतलब जो दैवी और अंब मतलब अंबा मतलब प्रकृति सांब मतलब दैवी प्रकृति का प्रतीक है और लक तो जीव जब दैवी प्रकृति को अरजित करके आशुरी प्रकृति पर विजय प्राप्त करने का प्रयत्न करता है तो जिस तरह से दुरियोदन भीश्मादी छे महारती सांब पर हमला करते हैं उसी तरह जीव पर आशुरी प्रकृति के जो छे महारती है कामक्रोद लोग सब्सक्रीजों सब्सक्राइए पर जैसे इन आसुरी मघृत्तियों के उनके साथ लड़ता है पर जैसे साम्ब अक्यला होता है इसके कारण हार जाता है उसी तरह जब भी जीव अक्यला दूसरों भक्तों के और गुरुजन के कॉंस्टंट मार्क डर्सन में नहीं रहता और अकेले ही ऐसा सोचता है कि मैं ज्यान के बल पर इन आसुरी प्रक्रूतियों पर विजय प्राप्त कर लूँगा तो वो भी थोड़े समय के बाद हार जाता है और फिर जैसे नहरत मुनी द्वारका में बताते हैं कि इस तरह से सा तो बल्राम जी युद्ध नहीं करने देते और सांती से पहले सांती प्रस्ताव रखते हैं तो हम भी ऐसे समझ सकते कि हमने जीवन में कभी सत्संग प्राप्त किया होगा तो भले ही बात में छुट गया होगा पर जो दूसरे भक्ते या गुरू है वो सीधा मुसीबत आने नहीं देरेंगे कि कुछ शिष्य का हल हो जाए तो अच्छा है तो उसी तरह से वो कुछ बीच का रास्ता निकालेंगे जिससे जो अग्यानी जीव है उस पर कोई इतना बड़ा भक्तों का नवा आए और बात में हम देखते हैं कि बल्राम जी जब हस्ती नापूर जाते है तो पहले तो सांतिप्रस्ता दुर्योधन जो है वो बल्राम जी का अच्छा स्वागत करता है तो यह दिखाता है कि हम देखते हैं कि दुर्योधन जो है वो बल्राम जी को अपने गुरु मानते थे तो आसुरी प्रक्रोतिक का जीव भी जो है वो खुझ समय सत्संग प्राप्त करता है तो उसमें थोड़ी नमरता आ जाती है तो उससे ये भी उसमें भी ये सब विवेक की बाते आती है कि हम तो इस तरह से भीहेव करना चाहिए पर वो ज्यादा समय उसमें ज्यान और वापस से वह अपुद्धन हो जाता है और उसके पास जो भी सत्ता है रूप है धन है ऐश्वरिय उससे वापस से वह सरण में जाना उसको अच्छा नहीं लगता है तो जैसे बल्राम जी ने हस्तिनापूर को गंगा जी की तरफ खीचा वैसे ही यहाँ पर हस्ति ना पूर तो हस्ति मतलब हाथी जो की जड़ वृत्ति अविद्या वृत्ति या काम वृत्ति का प्रतिक है और पूर मतलब शरीर कि यह शरीर में जो भी हमारी जड़ वृत्ति या अविद्या वृत्ति है उसको जब गुरु देखते है कि यह जीव जो है अभी उद्धन होने लगा है अपने अभिमान से तो उसको गंगा जी की तरफ और हल जो है वो है आत्मा अनात्मा वस्तु का भेद करने की विवेक अग्यान रुपी जो जीव है जो हस्तिनापुरु में है उसको ग्यान रुपी गंगा की तरफ खिचते है और इस तरह से जब वह जीव गंगा जब वह बहने लगता है तो उसको अपनी जो भी गलती है वो उसको समझ में आती है और इस तरह से वह फिर वापस अपने गुरुत की शरण में आता है हरे गृष्णा अच्छा यह अपने किसी आचारियों के टिका के माध्यम से तहा गया है सुनाई दे रहा आवाज मेरा इस ट्लियर ओके अरे किश्णा मेरे वीडियो को क्या हुआ है ओके थांक्यू वेरी मज्ट यह बहुत सुनदर आपने रुपे प्रभू बहुत सुनदर अपने तर्क जो है वितर्क आचारियों के पढ़कर अपकोश यह श्रिमत भागोतम में यह है लेकिन हमारे आचारियों का तर्क जो है या कमेंट्री जो है उसको उन्होंने प्रेजेंट करने का प्रयास किया है रूपेन प्रभु ने बहुत सुदर आखिर कहने का ताथ पर यह है कि हमें गुरु के आश्रे में जब तक नहीं जाएंगे तो यह जीवातमा जो है बहुतिक प्रकृती जो आसूरी प्रकृती है उनके बहुत जल्दी उनके चंबल में आ जाता है इसलिए गुरू हर हमेशा पीछे रहना चाहिए हमारे पास जैसे धन आईश्वार्य यह सब आ जाता है तो हम गुरू के प्रति भी कभी-कभी उद्धंडता दिखाने लगते हैं कि हाँ गुरू मेरे से छोटे है गुरू को मैं यह सब देता हूं वह देता अओं इतना धन देता हूं उनका प्रजह्च चलाता ओं यह करता हूं वह करता वं तो गुरू मुझे ऐसा कैसे कह सकते हैं तो कभी-कभी ऐसे उद्धंडता आती है दुर्योदन का प्रतीक यह आशूरी प्रतीक है फरिक रुकुरुत के है यह बहुत प्रभुजी प्रभुजी हरे कृष्णा दलबत प्रणाम 79 चेप्टर है 79 चेप्टर वालव का उद्धार था बल्राम की का पवित्र स्थानों में प्रमन करना बहुत अच्छा लग लिए पड़ी है फिर एक मिनट कलपना माताजी आप ध्यान में रखी है वो कहां पे कौन सा चाप्टर है वो बाद में आपको उसके आगे पढ़ना है आप पड़ी दिन्दु वासुदे माताजी आपने बल्राम के विश्र में पढ़ी नहीं थे दो-तिन दिन पहले मैं तो पढ़ी हूपर मैंने बोला कोई नी हां आथ अठारा में कर लें इसलिए उसलिए उच्छा लगता है पढ़ना मेरे को अच्छा लगता है अपैए तो पढ़ती हु समय वह असूर उस पवित्र स्थान पर आक्रमन करता था उस समय भयंकर ओला दृष्टी गोती संपून आकाश जूल से डग जाता और वातावन गंधी दुर्गन से बढ़ जाता इसके कुछी समय बाद दूस्ट बल्वासूर यग्यों की वेधी पर प्रचूर मात्र में मल अन्य असूर प्रचा करने लगा इस अब्यागा से प्रचात असूर एक तिशूल को अपनी बुजाओं में पकड़ कर प्रकट हुआ वह एक विशाल वेक्ती था और उसका काला और स्वरीर कोईले के जैसे विशाल और धेर के समान था उसकी केश उसकी दाड़ी तथा बू अपनी गदा एवं हल का समरन किया तथा वे दोनों वस्तुए तकाली इनके समुख प्रगट होगी बल्वासुर आकाश में उड़गा था उसे नीचे प्रकसीट लिया तथा क्रोधी तो कर अपनी गदा के असूर को सिर को चूर चूर कर डाला बल्राम जी के दोरा आक्रमन करने पर असूर का ललाट फट गया उसके कल ललाट में अत्यादिक रख बनने लगा और वह जोर जोर से चुखरे लगा इस पकार असूर को दर्म परायन ब्राह्मनों के लिए गोर अशान्ती का कारण था दर्ती पर गीर पड़ा उसका गिरना विशाल परवत की रक्त बान रक्तवन वाली चोटी पर ब्रजवात गिरने तथा इर्थी पर टूखने का समान था ने मिशारन के निवाशी विद्वान रिशी तथा ब्राह्मनी दर्श्य देखकर अच्चन था प्रसन होगे उसान उनने अपनी साधर्वंधने बल्रामची को अर्पित करी उनने अपन अच्चन था ने श्चन समार व संबन के ठीक उसी प्रकाल जैसे राजा इंद्रेट को असुरों पर विजय पाने के अवसर पर देता हो जा रसनान कराया जाता है ब्रामणों तथा रिश्यों ने शी बल्राम को सर्वतम नवीन बस्तत अबूशन और विजय की कवल पुष् जी धन्यवाद यस योगेश और कृष्णा प्रभू कौन पढ़ रहे हैं अन्म्यूट कीजिए यस यह प्रभूजी यह प्रभूजी व्यारी नाइस लखने के लिए किया और एंड रेश हो गया है वह ऐसा है वाई मिश्टेव हो है ओके ठीक है उसको यह कर दो सुरेंद्र प्रभू ने लोल एंड किया लेकिन प्रभूजी नहीं हो रहा है प्रुजी मैं मॉबाइल से पढ़ता हूं तो वीडियो ओफ रहेगा ओके ठीक है वहां से पढ़ो जहां पे वह एंड हुआ था आपको पता है क्या क्या है जी प्रुजी प्रुजी ना ओके ठीक है प्रुजी ना ओके ठीक है आप्वादा आपको प्रुजी ना ओके से हो इस पवट रहां ऑ। इस श्ज्चात श्री बल्राम ने नेवी शारणी में उपथित सभी ब्रह्मनों से आग्यावि ली तथा अन्य ब्रह्मनों सहीत वे को सीकी नदी के तट पर पोँचे इस पवित्र इस्थल पर इस्थनान करने के पश्चात वे सर्यू नदी की और बड़े तथा अंततावे प्रियाग पहुँचे जहां पर गंगा, यमना एवं सरस्वती का संगम होता है यहां पर भी उन्होंने नियमित रूप से इस्थनान किया, बगवान के इस्थानी मंदिरों के दर्शन किये तथा जैसा कि वेदिक साहित्ते में आदेश दिया गया है, पित्रों तथा रिशियों को तरपन किया अन्तता वे पुलह रिशी के आशरम में पहुँचे तथा वहां से गोमती नदी परिष्थित गंड़की गए विपाशा नदी में इस्थनान के उपरांत करमशय वे सोन नदी के तट पर आए आज भी सोन नदी बिहार रदेश की बड़ी नदियों में से एक के रूप में बह रही है उन्होंने वहां पर भी इश्नान किया तथा वेदी करमकान संपन किया उन्होंने अपनी यात्रा को चालू रखा तथा करमशय वे तिर्थ नगर गया में पहुँचे जहां पर श्री विश्नु का एक प्रशिद्य मंदिर है अपने पिता वसुदेव के प्रामर्श के अनुसार उन्होंने इसी विश्नु मंदिर में अपने पुरूजयों को तरपन किया यहां से वे गंगा नदी के मुहाने पर पहुँचे जहां पवित्र गंगा नदी बंगाल की खाड़ी में मिलती है इस पवित्र इस्थान को गंगा सगर कहा जाता है और जनवरी के अंत में हर वर्ष आज भी संत पुरुशों तथा पुर्णे पुरुशों की विशाल सभा हो प्रियाग में संत पुरुशों की सबा होती है जिसे माग मेला कहा जाता है। तथा आवश्यक कर्मकांड संपन करने के पश्चात उन्होंने अन्य नदियों के दर्शन के जो इस प्रकार हैं। जिसे पंच दर्विड कहते हैं। उत्तर भारत भी पंच बागों में वाजित हैं जिने पंच गोड कहते हैं। आदूनिक यूग के सभी महतोकुन आचारिये जैसे संकर आचारिये, रामानजुचारिये, मधवाचारिये, विष्णुश्वामी तथा निम्मार्क इन दर्विड परदेशों में परकट हुए। भगवान स्री चेतन ने बंगाल में परकट हुए जो पंच गोड देशों का एक अंग है। रंगचेतर में है और वहाँ पर विष्णु की स्री मूर्ती स्री रंगनात के नाम से प्रक्यात है। वह सेतुबंद की और बढ़े। सेतुबंद वह इस्थान है जहां स्री राम चंद्री जी ने भारत से लंका, सीलोन के बीच चट्टानों का पुल बांदा था। इस विषेश पवित्र इस्थान पर बलराम जी ने इस्थान ये ब्रहमन पुजारियों के बीच दस अजार गायों का विच्टरन किया। कि जब कोई धनी दर्शनारती किसी भी तिर्थिस्थान पर जाता है तो वह इस्थान ये पुजारियों को भेट में बोड़े, आभूशन तता वस्तर का दान देता है। तिर्थ इस्थानों का ब्रह्मन करने की एवं इस्थानी ब्रह्मन पुजारियों के जीवन के आवसेक्ताओं के अभी पूर्ती करने की प्रथा इस कल्यूग में ब्रेश्ट हो गई है। इस प्रकार दोनों दर्शनार्थी तथा पुजारी पारश्प्रक्त शहयोग से लाभानवित होते थे। इन दोनों नदियों को पवित्र माना जाता है। तथा बल्राम जी ने दोनों में इस्थान किया। तथ पस्चाथ वे मले पहाड़ी की और अग्रेशर हुए है। तथा कहा जाता है कि वे मले पहाड़ कहलाने वाली साथ चोटियों में से एक है। महर से अगस्ते वहीं रहा करते थे। बल्राम जी ने उनके दर्शन किया था। उनके सम्मुक जुक कर उन्हें परणाम किया रिशी का शिवाना लेने के पस्चाथ उनके अनुमत्ती से। बल्राम जी हिंद महासागर की और पड़े। अंतरीप के बिंदू पर दुर्गा देवी का एक भवय मंदिर है। पूरा चैप्टर पढ़ रहे हो कितने पारग्राफ्स पढ़ रहे हो। जी प्रूबजी आप जैसा बोले। ना ना दो दो पारग्राफ्स पढ़ना है। सबको भी चांस मिलना चाहिए पढ़ने के लिए। ठीक है कहा पे एंड हुआ है। वो सर्वानी मित्र माताजी को बता देना तो कौन सा पारग्राफ है उस चाप्टर का। तो सर्वानी माताजी, from tomorrow, now we are very late, we have to join Guru Maharaj, tomorrow you can join early and raise your hand, and start from where it is stopped, okay, thank you, thank you very much. Surinder Prabhu, thank you very much, Surinder Prabhu, thank you very much, I have so much on the way it has been given indi- sign. Thank you very much, Surinder Prabhu, thank you very much, Surinder Prabhu. We will stop here and we all will join Maharaj. okay Hare Krishna Śrīla Prabhupāda की जाए Balraam Jainti Mohatsava की जाए Gauru Premanande Hari Hari Gaur